Hello everyone and once again welcome to W S Cube Tech. Guys, last के कुछ videos में हम लोगों ने बात करी है about different matrices which are related to YouTube. So YouTube marketing या वीडियो मार्केटिंग की सीरीज uh, में हम लोगों ने बात करी थी, बहुत सारी ऑडियंस रिटेंशन की बात करी, वॉच टाइम की बात करी, उनकी इंपॉर्टेंस समझी और एल्गोरिदम किस तरीके से उनको कंसिडर करता है, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने समझी। जब कभी भी हम बात करते हैं कि हमारा जो वीडियो है वो यूट्यूब के ऊपर पॉपुलर हो, यानी कि हम वायरल करने की बात करते हैं, अगर वायरल करने की भी नहीं बात कर रहे तो सिंपली हम इस तरीके से समझ सकते हैं कि हम बात कर रहे हैं एक्चुअली ऑर्गेनिक रीच की। भाई जब कभी भी हम यूट्यूब के ऊपर वीडियो डालते हैं तो आ, वो वीडियो इनिशियली किस तरीके से परफॉर्म कर रहा है, इनिशियली किस तरीके से परफॉर्म कर रहा है, यूज़र जिन्होंने शुरुआत में उस वीडियो को देखा वो हमारे वीडियो के साथ किस तरीके से इंटरैक्ट कर रहे हैं, उसको कितना देख रहे हैं, ठीक है, किस तरीके से उसको शेयर कर रहे हैं, किस तरीके से उस वीडियो को लाइक कर रहे हैं, इन सारी चीज़ों के ऊपर भी डिपेंड करता है कि आपका जो यूट्यूब का वीडियो है उसको ऑर्गेनिक रीच कितनी मिलेगी। हो सकता है ये चीज़ें आपके कंट्रोल में नहीं हो। फॉर एग्जाम्पल, आपने कंटेंट बहुत अच्छा बनाया, आपने अपना कंटेंट बनाने के बाद आपने अपना यूट्यूब वीडियो को पब्लिश कर दिया या यूट्यूब वीडियो को लाइव कर दिया, बट लाइव करने के बाद व्यूअर उससे किस तरीके से इंगेज हो रहा हो रहा है ये आपके हाथ में नहीं है। व्यूअर कहाँ पर आपके वीडियो को छोड़ के बाहर निकल रहा है, यानी कि वो एग्जिट पॉइंट कौन सा है, क्यों निकल रहा है, इसकी आप एनालिसिस जरूर कर सकते हैं, बट कहीं हद तक ये आपके हाथ में नहीं रहता है कि व्यूअर उसको शेयर कराए कि नहीं कराए, लाइक कराए कि नहीं कराए। हाँ, आप थोड़ा सा व्यूअर को इस चीज़ के लिए इंकरेज जरूर कर सकते हैं, जो आपका वीडियो देख रहा है उसको इंकरेज कर सकते हैं। इंकरेज करने का मतलब आप, आपका अगर कोई सात मिनट, आठ मिनट, दस मिनट का वीडियो है तो आप बीच में बोल सकते हो कि आपके वीडियो को लाइक करें, अगर वीडियो का कंटेंट पसंद आए तो लाइक करें, तो it's very obvious, ठीक है, ये सारी चीज़ें आप कर सकते हो। एक बेसिक सा इसको आप इस तरीके से समझ सकते हो कि ये एक कॉल टू एक्शन की तरह है, ठीक है, जो जिसकी वजह से आपके चैनल के ऊपर कुछ पॉजिटिव इंगेजमेंट आएगा, ठीक है। और अगर ये पॉजिटिव इंगेजमेंट आपके चैनल के ऊपर या आपके वीडियो के ऊपर, स्पेसिफिकली अगर बात करें वीडियो के ऊपर, अगर शुरुआत में आ जाता है तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छी चीज़ होती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अभी आपने वीडियो अपना पब्लिश किया और शुरुआत में ही बहुत सारे आपको लाइक्स मिल जाते हैं, शुरुआत में ही बहुत सारे आपको शेयर्स मिल जाते हैं, तो होगा क्या, क्या जो यूट्यूब का एल्गोरिदम है उसको कोई इस टाइप का सिग्नल नहीं जाएगा कि इस वीडियो को जो है पसंद किया जा रहा है, लाइक शेयर्स हो गए और रिटेंशन हो गया, ऑडियंस का रिटेंशन हो गया, ठीक है, वॉच टाइम हो गया। तो ये सारी कुछ ऐसी मैट्रिसेस हैं जो कंबाइन होके यूट्यूब के एल्गोरिदम को ये सिग्नल देती हैं या दे सकती हैं कि भाई ये जो वीडियो है ये थोड़ा सा पॉपुलर है या ये वीडियो पसंद किया जा रहा है। तो क्या होगा कि वो फिर वीडियो की जो ऑर्गेनिक रीच है वो और ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगी या सिस्टम जो है ऑर्गेनिकली उसको पुश करने की कोशिश करेगा। तो इसमें मैंने बहुत सारी चीज़ों की बात करी, like, share, retention, watch time. Retention, watch time की हम पहले बात कर चुके हैं, लाइक को भी आप कंसीडर कर सकते हैं एज एन फैक्टर जो किसी ना किसी तरीके से। अब देखो ये चीज़ नहीं कहा जा सकता कि भाई एक बार अगर हमारे चैनल के ऊपर लाइक आता है तो वो कितना वेटेज रखता है, या शुरुआत शुरुआत में अगर हमारे वीडियो के ऊपर लाइक आता है या पब्लिश होने के पाँच मिनट के अंदर अगर हमारे वीडियो के ऊपर सौ लाइक आ जाते हैं तो वो कितना वेटेज रखता है। तो वेटेज की कैलकुलेशन हम नहीं कर सकते, लेकिन हाँ हम ये ज़रूर जानते हैं कि लाइक से जितना वेटेज हमें मिलता है उससे कहीं ज़्यादा हमें शेयर से वेटेज मिलता है। अब बहुत से लोगों को ये कंफ्यूजन रहता है कि आखिर हमारा वीडियो कितना शेयर हुआ ये हमें कहाँ दिखाई दे, या हमारे चैनल की जो एनालिटिक्स है वो शेयरिंग के हिसाब से किस तरीके की है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको एक्चुअली बताने वाला हूँ कि आपके जो videos हैं वो शेयर हुए या आपके चैनल के ऊपर जो दूसरे videos हैं वो शेयर हुए, तो शेयरिंग एज अ मैट्रिक या शेयरिंग एज अ नंबर कहाँ पर आपको दिखाई देता है और किस तरीके से आप उसको देख सकते हो, ठीक है। तो देखो यहाँ पर मैं एक वीडियो की एनालिटिक्स में हूँ, ये हमारा वीडियो है जिसकी आ, मैं एनालिटिक्स वाले टैब में हूँ और यहाँ पर इसके व्यूज़ आप देखेंगे थ्री थाउजेंड व्यूज़ हैं और ये पब्लिश हुआ है थर्टी फर्स्ट जनवरी को। और थर्टी फर्स्ट जनवरी की बात करें अगर हम तो एक दिन के अंदर इसको थोड़ी सी ठीक जो है वो रीच मिली, ठीक है। अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो इसको रीच अच्छी मिली, ठीक है, compare to our existing performance, ठीक है। जो हमारी अभी परफॉर्मेंस है अगर आप देखो तो वो परफॉर्मेंस ये ग्राफ है, ठीक है, यहाँ पर जो आप देख रहे हो ये नीचे वाला, ठीक है। तो टिपिकली हमें इतने टाइम में अगर देखा जाए ऑन एन एवरेज तो हमें सात सौ से एक हज़ार के बीच में व्यूज़ मिल जाते थे, ठीक है, फर्स्ट ट्वेंटी टू आवर्स में, ठीक है। मैं इसको फर्स्ट वन डे कर देता हूँ एक बार। तो फर्स्ट वन डे में जनरली ऐसा होता है कि जो हम videos पब्लिश करते हैं उनमें कितने व्यूज़ हमें मिलते हैं, सात सौ पचास से एक हज़ार के बीच में हमें व्यूज़ मिलते हैं। बट बट इस वाले वीडियो के केस में क्या हुआ, व्यूज़ कितने हो गए, लगभग लगभग दो हज़ार व्यूज़ हो गए, ठीक है, दो हज़ार व्यूज़ हो गए। तो अब व्यूज़ इंक्रीज हो रहे हैं, व्यूज़ इंक्रीज होंगे तो वॉच टाइम भी इंक्रीज होंगे, वॉच टाइम इंक्रीज होगा तो डेफिनेटली अगर videos पसंद आए लोगों को तो ऑडियंस रिटेंशन भी इंक्रीज होगा, ठीक है। बट शेयर ये वीडियो कितना हुआ इसकी अभी तक हमें डेटा नहीं पता, तो वो कैसे हमें पता चलेगी, हमें सी मोर के ऊपर जाना है और सी मोर यहाँ पर आप देख रहे हैं, सी मोर के ऊपर आप क्लिक करेंगे और उसके बाद ये आप देख रहे हैं ये तो परफॉर्मेंस है, ठीक है, अलग अलग मैट्रिक है, अगर आप कुछ और मैट्रिक यहाँ से ऐड करना चाहें तो ऐड रिमूव कर सकते हैं आप यहाँ से मैट्रिक, ठीक है। ये कुछ मैट्रिक है जो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर आपको दिख रही है। और उसके बाद हमें मोर में जाना है और मोर में जाने के बाद हम अगर नीचे आए यहाँ पर कहीं आपको दिखेगा, ये देखिए शेयरिंग सर्विस हमें दिख रही है, ठीक है। हम शेयरिंग सर्विस के ऊपर क्लिक करेंगे और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस पर्टिकुलर वीडियो को कितने शेयर्स मिले, थर्टी सिक्स शेयर्स मिले। और शुरुआत में अगर आप देखें, ये देखो फर्स्ट डे में कितने शेयर मिले, इसे छब्बीस शेयर मिल गए। उसके बाद जो है बाकी जो शेयर्स मिले हैं वो मिले हैं इसको दस जो बाकी के शेयर्स मिले हैं वो आ, बाकी के टाइम में मिले हैं, ठीक है, राइट, बात समझ में आ रही है। तो आप देख रहे हो जो ये आपको व्यूज में एकदम से बहुत ज्यादा बूस्ट दिखा था, ठीक है, वॉच टाइम में बूस्ट दिखा था। जब मैं इसकी एनालिटिक्स में आऊं ठीक है, आ, वापस हम लोग आते हैं, यहाँ पर आप देख रहे हो फर्स्ट डे में अच्छा खासा जो हमारा टिपिकल परफॉर्मेंस होती है उससे अच्छी परफॉर्मेंस आई। वो क्यों आई? क्योंकि शेयर्स इतने हुए, ठीक है। इसी तरीके से अगर आपको चैनल के देखने हैं तो वो भी आप देख सकते हैं, ठीक है। मैं वापस एक बार चैनल के ऊपर आता हूँ, ठीक है। सो एक्चुअली चैनल के एनालिटिक्स में हम लोग आएंगे, वहाँ पर हमें वीडियो वाइज चैनल के शेयर्स और वो सारी चीज़ें हमें दिख जाएंगी, तो वो भी हम देख सकते हैं। सब्सक्राइबर्स भी देखो आप, 16 सब्सक्राइबर्स हमने गेन किए इस पर्टिकुलर video से केवल, ठीक है। तो इस टाइप की आपको इन्फॉर्मेशन मिलती है। अब शेयरिंग को भी आप देख सकते हो, बहुत से लोग नहीं देखते हैं इसको, ठीक है। और लाइक शेयर कमेंट बोलते ज़रूर हैं कि लाइक शेयर कमेंट किया जाए, बट बहुत कम ही लोग हैं जो ये एक्चुअली देखते हैं कि कितने शेयर्स हुए उनके, ठीक है। तो मैं एक बार एनालिटिक्स पे आता हूँ यहाँ से। तो अब हम एक्चुअली चैनल की बात करें, ठीक है, चैनल analytics की बात कर रहे हैं। तो मैं सी मोर के ऊपर यहाँ पर क्लिक करूँगा, ठीक है। और सी मोर के ऊपर क्लिक करने के बाद आ, हम लोग को यहाँ पर videos आप देख रहे हैं, बहुत सारे videos दिख रहे होंगे आपको। हमें जाना है मोर में, और मोर में जाने के बाद नीचे हमें आ जाना है शेयरिंग सर्विस में। तो यहाँ आपको और ज़्यादा इंफॉर्मेशन मिल जाएगी किस तरीके से शेयरिंग हो रही है। देखो copy to clipboard, copy to clipboard जो है वो लगभग 4578 लोगों ने किया, ठीक है, इतने कॉपी टू क्लिपबोर्ड हुए। अब ये जो है लास्ट 28 डेज की डेटा है, अगर मैं इसको कंपेयर करूं, कोई भी आप ले सकते हो, मैं फॉर एग्जांपल मैं लाइफ टाइम ले लेता हूं एक बार इसको, ठीक है। तो ओवरऑल हमारे चैनल पे 1 लाख से ज़्यादा शेयर्स आए हुए हैं, ठीक है। ओवरऑल हमारे चैनल के ऊपर 1 लाख से ज़्यादा शेयर्स आए हुए हैं अगर आप देखें शेयरिंग सर्विस में, ठीक है। तो मैं एक बार इसको 7 डेज करता हूँ वापस, ठीक है। तो आप देखो कॉपी टू क्लिपबोर्ड बहुत ज़्यादा होता है, अदर शेयरिंग बहुत ज़्यादा, व्हाट्सएप पे भी 500 ज़्यादा शेयरिंग होती है, ठीक है। फेसबुक पे हमारी उतनी ज़्यादा शेयरिंग नहीं हो रही है, रिसेंट टाइम में उतनी ज़्यादा नहीं होती। तो कहाँ कहाँ पर किस किस प्लेटफॉर्म पे आपके चैनल की शेयरिंग होती है उसकी भी आप एनालिसिस कर सकते हैं थोड़ी बहुत, ठीक है। तो ये ये सारी चीज़ें, बहुत से लोग हैं जो शेयर की मैट्रिक को इग्नोर करते हैं, बट शेयर की मैट्रिक आपको अच्छा बूस्ट दे सकती है, आपको अच्छा ऑर्गेनिक ट्रैफिक दे सकती है। ये मैंने अभी एग्जाम्पल में भी आपको बताया। सो गाइस इस पर्टिकुलर video में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट video में। Till then good bye.